शाहरुख रचेंगे इतिहास, एक्सपर्ट्स बोले ओपनिंग डे पर 125 करोड़ रुपए तक कमा सकती है जवान। शाहरुख खान की फ़िल्म जवान का फैंस को बेसब्री से इंतज़ार है। फ़िल्म 7 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज़ होने जा रही है और इसकी एडवांस बुकिंग शुरू होने का फैंस इंतज़ार कर रहे थे। विदेशों में तो कुछ समय पहले एडवांस बुकिंग शुरू हो गई थी और अब आखिरकार इंडिया में भी जवान की एडवांस बुकिंग शुरू हो गई है। शाहरुख खान ने खुद सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर करके इस बात की जानकारी दी है। शाहरुख ने जवान के ट्रेलर के साथ ही बताया था कि शुक्रवार को फ़िल्म की एडवांस बुकिंग शुरू होगी। शाहरुख खान ने एक पोस्ट शेयर किया है जिसमें वो लोगों की कमेंट पढ़ते नज़र आ रहे हैं। वीडियो में जवान के ट्रेलर की झलक भी दिखाई गई है। शाहरुख वीडियो में कहते हैं, बहुत बेकरार है सब जवान के लिए। शाहरुख ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा, आपकी और मेरी बेकरारी खत्म हुई, एडवांस बुकिंग जवान की शुरू हो गई है। शाहरुख के इस पोस्ट पर फैंस ढेर सारे कमेंट करके अपनी खुशी ज़ाहिर कर रहे हैं। एक शख्स ने लिखा, भारतीय सिनेमा की ओपनिंग के सारे रिकॉर्ड टूट जाएँगे, किंग खान एक और 100 करोड़ प्लस वर्ल्ड वाइड ओपनिंग देने के लिए तैयार है। एक ने लिखा, केवल शाहरुख खान ही खुद को चुनौती दे सकते हैं, जवान के साथ अपने ही पिछले रिकॉर्ड को तोड़ने की पूरी तैयारी है। एक यूज़र ने लिखा, चेन्नई में 180 शो 10 सितंबर तक फास्ट फिलिंग मोड में है और उनमें से दर्जनों पूरी तरह बिक चुके हैं। ऐसा हिस्टीरिया से पहले कभी नहीं देखा। एक यूज़र ने एडवांस बुकिंग का स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए लिखा, ये तबाही तो सिर्फ़ आखिरी एक घंटे की है, सोचिए अभी छह दिन बाकी है और एडवांस बुकिंग में क्या तबाही होगी। जवान सिर्फ़ सात सितंबर ही नहीं बल्कि आठ, नौ और दस सितंबर की भी बुकिंग हो चुकी है। आपको बता दें, शाहरुख खान की जवान पहले दिन बॉक्स ऑफ़िस पर इतिहास रचने को तैयार है। बाज़ार पंडितों से लेकर एक्सपर्ट्स जवान के पहले दिन के कलेक्शन को लेकर तरह तरह के अनुमान लगा रहे हैं। बाज़ार पंडितों का मानना है कि यकीनन जवान पहले दिन नए रिकॉर्ड बना सकती है। ट्रेड एनालिस्ट ने जवान की मार्केटिंग स्ट्रेटजी को धांसू बताया और कहा, मेकर्स ने शानदार रणनीति बनाई है। पहले टीजर और फ़िल्म की रिलीज़ से जस्ट पहले ट्रेलर लॉन्च किया है। ये टाइमिंग फैंस को एक्साइटेड रखने में कामयाब रहेंगी। ट्रेड एनालिस्ट का अनुमान है कि जवान ग्लोबली पहले दिन 125 करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन कर सकती है। यह आसानी से घरेलू बॉक्स ऑफ़िस पर 75 करोड़ रुपए का नेट कलेक्शन कर लेगी, जबकि इसका ग्रॉस कलेक्शन देश में 100 करोड़ तक जा सकता है। आप क्या सोचते हैं कमेंट में ज़रूर बताएँ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि बॉलीवुड गलियारों से जुड़ी हर वायरल अपडेट हम आप तक पहुंचाते रहें।